Prahar times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं हूं फिरोज हाशमी, आप देख रहे Prahar times. आज मैं बात करूंगा उसी मीडिया को जिसे आप लोग गोदी मीडिया के नाम से जानते हैं। आज हमारे देश में गोदी मीडिया की कमी नहीं है, उन्हें सिर्फ मुद्दा बनाना आता है, अपनी रोटियां सेकने आता है। किसी को भी गोदी मीडिया बलि का बकरा बना देती है। इनका काम ही है प्रोपेगेंडा तैयार करना, इनका काम ही है साजिश रचना। लेकिन कहते हैं ना, कानून के हाथ में देर है अंधेर नहीं। क्या हुआ, ये गोदी मीडिया तबलीगी जमातियों को लेकर एक प्रोपेगेंडा तैयार किया, जमातियों को बदनाम किया। इनके वजह से कोरोना देश में फैला है और देश भर में इन जमातियों के ऊपर FIR दर्ज कराए गए। और जब Bombay high court का कल फैसला सामने आया तो गोदी मीडिया मोदी भक्तों के होश उड़ गए, पूरे देश में थू थू की आवाज़ आने लगी। और Bombay high court ने क्या कहा वो भी आपको बता रहे हैं। तबलीगी जमातियों के खिलाफ दाखिल FIR को खारिज कर दिया है। जमात से जुड़े गैर मुल्की शहरियों के खिलाफ FIR को खारिज करते हुए कहा, सियासी हुकूमत उस वक्त बलि का बकरा ढूंढने की कोशिश करती है जब वबा या मुसीबत आती है और हालात बताते हैं इन गैर मुल्कियों को बलि का बकरा बनाने के लिए चुना गया था। अब आप सोचिए, इन जमातियों को बलि का बकरा बनाया गया, क्या देश में और कोई मुद्दा नहीं था? गोदी मीडिया से सवाल है, इस देश में गंगा जमुनी तहजीब वाला देश में नफरत फैलाने का सीख कहाँ से सीखा है? मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं है, आप सबको पता है कोरोना फैलाने के नाम पर जमातियों को क्या क्या नहीं कहा गया। यहाँ तक गोदी मीडिया इन जमातियों को बताते थे। हम आपको एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं, कितने पैसे में बिके थे इन गोदी मीडिया, इन गोदी भक्तों को सम्मानित करना चाहिए, क्योंकि जहां देश में हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल है, वहीं गोदी मीडिया अंधभक्त नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। इन्हें अवार्ड मिलना ही चाहिए। अब बात करते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आदेश दिया था इन्हीं जमातियों पर FIR दर्ज किए जाने की। दर्जनों FIR देश भर में दर्ज हुए, लेकिन क्या हुआ? कल Bombay high court के फैसले के बाद Alka Lamba और महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष अबू हाशिम आजमी ने क्या कहा वो भी हम आपको सुनाते हैं, क्योंकि Alka Lamba ने किस तरह से मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर तंज कसा है, आप पूरी इस खबर में सुनिए।
सबसे पहला मामला भारत की राजधानी दिल्ली के निजामुद्दीन में जो Tablighi Jamaat के लोग इकट्ठे हुए थे, उन पर FIR करवाने का आदेश दिल्ली के मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी ने दिया था। और उसके बाद भाजपा ने उसका फायदा उठाते उठाते पूरे देश में अपनी नाकामियों को कोरोना से लड़ने में आज मामले 24 घंटे में 70,000 मामले, और कुल मिलाकर 30 लाख मामले भारत में आ चुके हैं, 50,000 से ऊपर मौतें हो चुकी हैं। लेकिन ठीकरा फोड़ने का पूरा गोदी मीडिया को, राजनीतिक दलों को, चाहे वो दिल्ली की केजरीवाल सरकार हो या केंद्र में बैठी मोदी सरकार हो, अपनी नाकामियों का ठीकरा Tablighi Jamaat के ऊपर फोड़ना शुरू कर दिया। देश भर में इनके खिलाफ एफआईआर हुई। मुझे आज खुशी है इस बात की कि न्याय हुआ है। मद्रास हाईकोर्ट के बाद Bombay high court ने उनके ऊपर दर्ज सारी एफआईआर को रद्द किया है। अब हम पूरी उम्मीद करते हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री को तुरंत माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री पहले मुख्यमंत्री थे जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए tablighi jamaat के ऊपर सारे का सारा ठीकरा दिल्ली का फोड़ना शुरू कर दिया था।
और इसकी जिम्मेदारी सरकार के सर से हटा करके Tablighi Jamaat पर डालने वाले वो मोदी जी को बीजेपी के तलवे चाटने वाले मीडिया के लोग 24 घंटे Tablighi Jamaat, Tablighi Jamaat, सारी जिम्मेदारी Tablighi Jamaat की। Tablighi Jamaat को इतना इन्होंने बदनाम किया कि लोग Tablighi Jamaat और मुसलमानों की शक्ल से इस मुल्क में नफरत करने लग गए। कई जगहों पर फसादात हुए, कई लोगों का कत्ल कर दिया गया, दुकानें लूट ली गई, महलों में सब्जी बेचने वालों को भगाया गया कि ये मुसलमान लोग हैं, इनकी वजह से कोरोना फैल रहा है। ये जलील कमीने किस्म के मीडिया वाले हमारे देश की गंगा जमुनी तहजीब जो हजारों साल की है, जहां हिंदू और मुसलमान भाई भाई की तरह से रहते हैं, जब से मोदी जी की सरकार आई है, ये मीडिया के लोग चंद सिक्कों पर जिस तरह से कुत्ता उसके पीछे सामने एक रोटी डाल दो, गोश्त का टुकड़ा रख दो तो दुम हिलाता उसके पीछे पीछे भागता है, इसी तरह से आज मैक्सिमम मीडिया के लोग तलवे चाट करके मोदी जी का जो मंसूबा है उसे कामयाब करने के लिए हर जगह मुसलमानों को बदनाम करने में लगे। कोर्ट का फैसला आ गया कि Tablighi Jamaat को जबरदस्ती बदनाम किया जा रहा है। Tablighi Jamaat ने कहीं कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे कोरोना इस मुल्क में फैले। मैं उन तमाम लोगों से गुजारिश करना चाहता हूं जो लोग इस देश के संविधान की इज्जत करते हैं, जो लोग इस देश में की तरक्की, इस देश का डेवलपमेंट में विश्वास रखते हैं, जो लोग गांधी जी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों को मानते हैं, मैं ऐसे लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूं कि अब ये बैठने का वक्त नहीं है। ये लोग ऐसे लोग हैं जो मेरे मुल्क को बर्बाद करने में लगे हुए हैं। ऐसे मीडिया वाले और ऐसे पॉलिटिशियन जिनकी ज़हनियत कमीने और कुत्तों जैसी है, इनके खिलाफ आप खड़े हो जाइए और इस मुल्क की भाईचारगी को बचाइए।
मैं निवेदन करूंगा लोगों से कि इन नेताओं के खिलाफ जिन्होंने टेलीविजन पर चिल्ला चिल्ला कर गले फाड़ फाड़ करके Tablighi Jamaat को बदनाम किया था, इन मीडिया वालों के खिलाफ जो दिन रात चिल्ला चिल्ला कर Tablighi Jamaat को बदनाम कर रहे थे, इनके खिलाफ कोर्ट में मुकदमा डाला जाए और इनको जहां ये बैठे हुए हैं मीडिया की अच्छी कुर्सियों पर, इनको जाकर वहां से पकड़कर खींच करके धक्के मार करके उनको वहां से भगा दिया जाए और वहां एक अच्छे पढ़े लिखे इंसान को जो तहजीब और तमद्दुन के दायरे में रहता है, जो इस मुल्क की तहजीब को जानता है, जो संविधान को मानता है, ऐसे लोगों को वहां बिठाया जाए और खुल करके ऐसी मीडिया वालों के खिलाफ हमें इस मुल्क में खड़ा होना पड़ेगा। ये मेरी आप सबसे गुजारिश है। आपका भाई Abu Asim Azmi.
तो आपने सुना Alka Lamba ने क्या कहा और Abu Asim Azmi ने क्या कहा है। हमारा देश संविधान से चलता है और उसी संविधान ने इन जमातियों पर लगाए गए आरोपों को खारिज करने को कहा है। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे Prahar times.